हेलो दोस्तों, ग्राफिक स्टूडियो में आपका फिर से एक बार स्वागत है। और आज के ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं कि वीडियो एनिमेशन photoshop के अंदर किस तरह से बनाया जाता है। जैसे लास्ट टाइम हमने देखा था कि नॉर्मल एक टाइमलाइन एनिमेशन या फ्रेम एनिमेशन किस तरह से बनाया जाता है, हमने उसके अंदर GIF बना के देखा था। उसी तरह से आज एक वीडियो एनिमेशन photoshop के अंदर किस तरह से बनाया जाता है तो वो देखने वाले हैं। सबसे पहले मैं कुछ दिखा देता हूँ आपको कि आज किस तरह का हम एनिमेशन करने वाले हैं। तो ये कुछ बैनर में अभी यहाँ पे देखोगे तो एक नॉर्मल मैंने बैनर ओपन किया था। अगर ये वापस से मैं प्ले करता हूँ तो ये देख लीजिए इस तरह का एक नॉर्मल सा हम बैनर बनाने वाले हैं। ये जो है वीडियो एनिमेटेड बैनर है, इसके अंदर आप म्यूजिक भी लगा सकते हो आपका। उसके अलावा इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आप अलग-अलग अपने हिसाब से कर सकते हो। एक नॉर्मल सा ये बैनर मैंने दिखाया है, अगर देखोगे मेरे स्क्रीन के स्क्रीन पे तो ये प्ले हो रहा है। इस तरह का एक जो एनिमेशन है ये किस तरह से बनाएंगे वो चीज़ सीखने वाले हैं आज हम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने एक नॉर्मल सा ऑलरेडी बैनर मैंने बना के रखा हुआ, उसका लेयरिंग करके रखा हुआ है। जब भी कोई भी चीज़ आपको एनिमेशन करनी रहती है तो उसका लेयरिंग होना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि अगर देखोगे यहाँ पे तो हर एक चीज़ अलग-अलग लेयर पे मैंने बना के रखी हुई है। जो भी चीज़ें मुझे एनिमेट करनी है वो चीज़ें मुझे अलग-अलग लेयर पे रखनी पड़ेगी। तो वही हिसाब से मैंने सब अगर देखोगे तो ये साइड से जो डिज़ाइन दिया था ऊपर का नीचे का दोनों अलग लेयर पे, उसके बाद ये नीचे का फ़ोन नंबर है, उसके बाद ऑर्डर नाउ का जो सिंबल है वो है, उसके बाद फिफ्टी परसेंट ऑफर का, ये सब चीज़ें मैंने अलग-अलग लेयर पे रखी हुई है। तो क्योंकि क्या है, अगर यहाँ पे देखोगे तो हर एक चीज़ यहाँ पे एनिमेट हुई है, हर एक चीज़ यहाँ पे अगर देखोगे तो ये मैं एक बार वापस से प्ले करता हूँ, यहाँ पे देखोगे तो ये थोड़ा स्पीड में हुआ है, नीचे का भी एनिमेट हुआ है, वापस जो वॉच भी वॉच है वॉच भी ऊपर से नीचे आ रहा है। तो ये किस तरह से बनाएंगे तो चलिए स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले लास्ट टाइम हमने देखा था विंडोज़ में जाने के बाद टाइमलाइन पे गए थे, GIF क्रिएट किया था, तो उसी तरह से यहाँ पे भी टाइमलाइन पे जाना है। लेकिन यहाँ पे देखोगे तो इस तरह का लास्ट टाइम देखा था ऑप्शन मिला था हमको, तो इस तरह का ऑप्शन मैं नीचे आप यहाँ को अटैच कर देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो क्रिएट वीडियो एनिमेशन पहले ही ऑप्शन आ जाता है। तो लास्ट टाइम हमने ये नहीं देखा था, इसके अंदर दो ऑप्शन आते, एक तो क्रिएट वीडियो टाइमलाइन आता है, एक क्रिएट फ्रेम। तो हमने क्रिएट फ्रेम लास्ट टाइम देखा था जिसके अंदर हमने जो कार है कार के कलर को एनिमेट किया था। तो इसके अंदर आज देखेंगे क्रिएट वीडियो एनिमेशन। तो चलिए अभी मैं यहाँ पे देखता हूँ, तो यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ। जैसे क्रिएट किया तो जैसे लास्ट टाइम के ट्यूटोरियल में हमने इसको ऊपर ड्रैग कर देता हूँ। लास्ट टाइम के ट्यूटोरियल में हमने देखा था कि हर एक फ्रेम हमको खुद से बनानी पड़ती थी, यहाँ पे ऑफ ऑन करके फिर यहाँ पे वो फ्रेम आ जाती थी। यहाँ पे कुछ अलग चीज़ दिखेगी, जितने फ्रेम यहाँ पे उतने ही, जितने लेयर यहाँ पे उतने सेम लेयर यहाँ पे आ जाते। उसके अलावा यहाँ पे कुछ ऑप्शन है, जैसे जितना भी एनिमेशन करते हो उसको प्ले करते हो तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्ले करोगे तो वो देख सकते हो किस तरह से एनिमेशन बना है। दूसरी चीज़ यहाँ पे आता है कुछ सेटिंग्स है, यहाँ पे रिजोल्यूशन सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो इसको ड्रैग करके ये फ्रेम को आगे पीछे कर सकते हो यहाँ, यहाँ पे।
ठीक है, ये कुछ ऑप्शन है। यहाँ पे आता है ट्रांजेक्शन वाला ऑप्शन, तो ये ट्रांजेक्शन भी आप यूज कर सकते हो। ये किस तरह से यूज करेंगे वो भी मैं बाद में दिखा देता हूँ, ये सब चीज़। उसके अलावा इसके अंदर कुछ ऑप्शंस आते हैं, जैसे कि यहाँ पे जाते हो आप तो यहाँ पे भी है गो टू टाइम, यहाँ पे कितने टाइम का आपका एनिमेशन बनाना है वो चीज़ यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे आता है स्प्लिट एट प्ले हेड, वापस उसके अंदर आता है मूव और ट्रिम। ट्रिम मतलब कट कट करना है, जो भी कन्वर्ट फ्रेम करना है। इसके अंदर कुछ ऑप्शंस है। ये ये ऑप्शंस आप अगर आर एन डी करते हो तो उसके बाद आप ये बहुत सारी यूज कर सकते हो। मैं आपको एक बेसिक दिखा देता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा किस तरह से आप इसके अंदर एनिमेट कर सकते हो बैनर को। तो सबसे पहले यहाँ पे आता है वॉच, उसके बाद नीचे जितने भी लेयर है उसके अंदर, उसके अलावा यहाँ पे देखोगे तो प्लेबैक का ऑप्शन है, उसके अलावा नीचे आता है ट्रैक। इसके अंदर अगर ट्रैक है तो आप वो ट्रैक डिलीट भी कर सकते हो। उसके अलावा ऐड अगर करना है आपको तो यह इसके ऊपर क्लिक कर सकते हो, जो म्यूजिक का आइकॉन है उसके ऊपर क्लिक करके देख सकते हो आप, ऐड ऑडियो यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, न्यू ट्रैक या न्यू न्यू सॉन्ग्स ये ऐड के ऊपर आप लगाना चाहते हो वो भी कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा अगर देखोगे तो लेयर के आगे छोटा सा प्ले वाला सिंबल बन के आता है, उसके ऊपर जैसे क्लिक करते हो तो इस तरह से हर एक लेयर के नीचे ये तीन ऑप्शन ओपन हो जाते। तो यही तीन ऑप्शन के ऊपर आपका पूरा एनिमेशन बनेगा। यहाँ पे अगर कॉर्नर पे देखो दे, देखोगे तो ये इससे ज़्यादा यूज, ये खाली आप की फ्रेम पे आगे पीछे जाने के लिए यूज़ कर सकते हो, जो भी कमेंट ऐड करना है उसके लिए ये सब चीज़ें। तो इसके ऊपर इतना ज़्यादा कोई ध्यान मत देने की जरूरत नहीं। इसके अंदर का एक ही ऑप्शन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो रहेगा रेंडर वीडियो। जितना भी आप काम यहाँ पे करोगे उस और जब सेव करना है इसको वीडियो फॉर्मेट में सेव करना है तो इसके ऊपर आपको ये जो चीज़ें रेंडर करनी पड़ेगी। हम तो नॉर्मल फाइल यहाँ से सेव कर, सेव कर देते, लेकिन वीडियो एनिमेशन जब बनाते तो यहाँ से रेंडर करनी पड़ती। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ। जैसे मैंने बताया कि ये तीन ऑप्शन पे आपका पूरा एनिमेशन बनेगा, तो किस तरह से बनेगा वो देखते हैं। सबसे पहले पोजीशन क्या होता है, पोजीशन ये ये चीज़ है। पोजीशन मतलब आप ये चीज़ को कहाँ पे भी कहाँ पे भी ले जाके रखते हो, उसकी पोजीशन को कहाँ पे भी आप उठा के रख देते हो, उसको बोला जाता है पोजीशन। बेसिकली ऑपेसिटी क्या है, तो हमने इसके पहले भी photoshop के बेसिक सेक्शन में, बेसिक वाले सेशन में देखा था कि ऑपेसिटी नॉर्मली एक चीज़ का जो कलर डिफ्यूज और जो भी है उसका, अगर यहाँ पे देखो डेस्कटॉप पे कर रहा हूँ मैं, लाइट और लाइट और डार्क करना है तो ये ऑपेसिटी यूज किया जाता है। ये भी बंद बंद कर देता हूँ। अभी इसके आगे देखोगे ऑपेसिटी बताया मैंने, पोजीशन बताया, उसके आगे देखोगे नॉर्मल सा एक डॉट बन के आता है वॉच जैसा, उसको बोला जाता है stop watch. Normally stop watch क्या करता है, आप जितना टाइम पे उसको फिक्स कर देते हो उतने टाइम से लेके आगे के टाइम तक वो चलते जाता है और बाद में ऑटोमेटिकली आप चाहते हो वो टाइम पे बंद होता है, बंद हो जाता है। उसी तरह से ये स्टॉप वॉच काम करता है, जहाँ पे आप इसको क्लिक करोगे वहाँ से आपका ये लेयर चालू हो जाएगा एनिमेट होना, और जहाँ जहाँ पे आप वापस से स्टॉप इस तरह से अगर ये देखोगे, मैंने स्टॉप वॉच पे क्लिक किया तो यहाँ पे पॉइंट बन के आया। अगर मैं चाहता हूँ यहाँ से यहाँ तक मेरा एनिमेशन चले तो वापस मैं यहाँ पे ये जो स्टॉप वॉच है यहाँ पे वापस से एक बार क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। इस तरह से अभी यहाँ से यहाँ तक का मेरा एनिमेशन इसके बीच में ही चलेगा। तो यही चीज होता है नॉर्मली स्टॉप वॉच से। अभी देखोगे तो दो पॉइंट बन गया, अभी चाहूंगा मैं तो ये दोनों के बीच में हमारा एनिमेशन चलेगा। वो किस तरह से, अभी मैं पहले पॉइंट पे हूँ तो बेसिकली मेरा जो ये वॉच है उसके ऊपर देखोगे तो मैं इसको ऊपर ले लेता हूँ, ठीक है। मैंने पहला पॉइंट क्रिएट किया, अभी अभी मैं हमारे वॉच को ऊपर ले रहा हूँ। इसमें बेसिकली ये एक बात बताना चाहूँगा, आप कभी भी इसके ऊपर एनिमेट करते हो तो आप कंट्रोल टी प्रेस करके इसको ऊपर नहीं लेना है। हमारे कीबोर्ड के जो एरो कीज है उसका ही यूज करके ये चीज़ को आप ऊपर नीचे लेना है। अगर देखोगे तो मैंने इसको ऊपर ले गया, अभी देखो आराम से यहाँ से स्लोली वॉच ऑटोमेटिकली नीचे आ रहा है, ठीक है। ये क्या किया मैंने, पहले दो दो पॉइंट लगाए यहाँ से यहाँ तक, वापस से एक बार दिखा देता हूँ किस तरह से किया। ये मैंने वापस ही दिखा था, यहाँ पे देखोगे तो ये पॉइंट पे क्लिक किया मैंने, वैसे पहला पॉइंट बन गया। उसके बाद आगे ले जाके रखा है इसको मैंने, और ये यहाँ पे अभी उसके आगे और एक पॉइंट बन गया था, ये पॉइंट पे क्लिक किया, दो पॉइंट बन जाते हैं ऑटोमेटिकली। अभी इसके ऊपर एनिमेशन नहीं है। अभी मैं पहले पॉइंट पे आता हूँ और हमारे वॉच को हमारे कर्सर से ऊपर लेके जाता हूँ, ठीक है। ये मैं लेके गया ऊपर। अभी पहले पॉइंट पे क्या किया हमने, जो पहला पॉइंट किया था उसके ऊपर स्टॉप, जो भी वॉच है, जो भी हमारा वॉच का जो बनाया हुआ है एलिमेंट या जो भी हमारा प्रोडक्ट है वो ऊपर चला गया। लेकिन ये पॉइंट पे क्या हुआ, वो नीचे आ गया। पहले क्या था, दोनों पॉइंट पे वो नीचे ही था, लेकिन हमने क्या किया, पहले पॉइंट को यहाँ से दो पॉइंट बनाया, पहले पॉइंट के ऊपर ले ये कर्सर ले जाके रखा और उस, उसको ले जाके ऊपर कर दिया हमारे कर्सर के कीबोर्ड के कर्सर से, जो भी हमारा लेफ्ट राइट एरो कीज होता है उससे। अभी इससे क्या हुआ, ये नॉर्मल प्ले करते हो आप, यहाँ से यहाँ से ले जाके प्ले करते हो तो नॉर्मल देखोगे नीचे आ रहा है वॉच, ठीक है। इसको अगर आप थोड़ा स्पीड में करना चाहते हो तो ये जो की है इसके ऊपर क्लिक करना है और इसको लेके इस तरह से आगे लेके आना है, ठीक है। जितना आगे लाओगे उतना स्पीड में हो जाएगा। यहाँ पे देखोगे फ्रेम का ऑप्शन आ रहा है आपका उतना, ठीक है। जितना यहाँ से इसको और आगे लोगे लोगे तो उतना स्पीड में नीचे आएगा। अभी इसमें और एक चीज है, अभी ऑपेसिटी क्या होता है उसी तरह से सेम करेंगे ऑपेसिटी को। पहले करेंगे हम यहाँ पे क्लिक, एक टैग बन के आ गया। इसके बाद वापस आगे जाएंगे यहाँ तक, यहाँ पे रख दिया। वापस यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे जो पॉइंट बन के आ रहा है, ये पॉइंट के ऊपर ले जाके क्लिक कर देंगे। यहाँ पे देखो दो पॉइंट बन गए। अभी अभी तक ऑपेसिटी में कोई काम नहीं किया हमने, ठीक है। अभी क्या करेंगे हम, पहले वाले पॉइंट पे क्लिक करेंगे ऑपेसिटी के ऊपर, यहाँ पे देखो जैसे क्लिक करता हूँ येलो मार्क थोड़ा सा येलो हो जाता है पॉइंट, और यहाँ पे क्लिक करके हम यहाँ पे जाएंगे ये साइड में, ये साइड का पैनल है जो लेयर का, जहाँ पे हमने कर्सर लेके गया वो राइट सर का साइड का, यहाँ पे कर देंगे हम ऑपेसिटी को जीरो। अभी जीरो किया, पहले क्या था दोनों की ऑपेसिटी हंड्रेड हंड्रेड थी तो ऊपर से नीचे आने तक वो पूरा हमको दिख रहा था। अभी मैं हमने क्या किया, पहले जहां से चालू हो रहा है एनिमेशन वहां पे हमने ऑपेसिटी को कर दिया जीरो और आगे लेके आए, ठीक है। यहाँ पे देखोगे यहाँ पे हमने कोई चेंजेस नहीं किया था, ये पॉइंट को ये हंड्रेड ही रखा था। तो इससे क्या होगा, जैसे प्ले किया देखोगे ऊपर से जैसे हमने प्ले किया तो ऊपर देखोगे ऑपेसिटी का में यहाँ पे आके डार्क हो जाता है वॉच। तो ये होता है बेसिकली ऑपेसिटी का यूज। स्टाइल क्या होता है, यहाँ पे देखोगे इस तरह का ये जो ये जो है फेड इन फेड जो हमने ऑपेसिटी के ऊपर चेंजेस किया उसको बोला जाता है स्टाइल बेसिकली। अगर आप चाहते हो तो डायरेक्टली आप यहाँ से मैंने जिस तरह से एनिमेशन किया तो डायरेक्ट यहाँ पे लेयर के ऊपर इसको डाल के भी आप एनिमेशन कर सकते हो, लेकिन बेसिकली ये डायरेक्ट इफेक्ट यूज करने से अच्छा है कि आप खुद से बनाओ तो उससे ज़्यादा अच्छा प्रैक्टिस हो जाता है, ठीक है। ये वॉच आ गया हमारा नीचे, ठीक है, जैसे नॉर्मल ये वॉच नीचे आ जाता है, ठीक है। इसी तरह से आप ये कॉर्नर से भी इसको लेके जा लेके आ सकते हो, नीचे से भी ऊपर लेके आ सकते हो। हमारा पहले का हो गया वॉच एनिमेट, ठीक है। जैसे वॉच एनिमेट हो गया हमारा, ठीक है, हमारा सबसे पहले वॉच एनिमेट करना था, वॉच हो गया एनिमेट। अभी हम क्या करेंगे, जैसे वॉच नीचे आता है उसी टाइम पे बाकी एलिमेंट भी हमारे अलग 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 जगह से इसके अंदर बैनर के अंदर आने चाहिए, जैसे प्ले करने के बाद, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दूसरा एलिमेंट इसके आगे वाला प्ले बटन ओपन करेंगे, जैसे टैक्स से या ब्लैक फ्राइडे वाला टैक्स है, इसको भी एनिमेट करेंगे। इसको क्या करेंगे, ये भी हमारे जो लेफ्ट साइड है, ये वाला साइड जहाँ पे कर्सर है मेरा, ये साइड से इस तरह से अंदर आएगा टेक्स्ट। तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए सेम यहाँ पे ले जाके रखेंगे जहाँ पे हमारे दो पहले के पॉइंट बने हुए, क्योंकि वो सिमिलर में आना चाहिए। इसके ऊपर वही करेंगे, ठीक है। जो ट्रांसफॉर्म इसके ऊपर भी सेम करेंगे, अरे यार, ठीक है। ये ट्रांसफॉर्म करके आ रहा है, यहाँ पे पोजीशन आ रहा था, यहाँ ट्रांसफॉर्म आ रहा है। ट्रांसफॉर्म क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखोगे तो लेयर को मैंने रजिस्टर में कन्वर्ट नहीं किया। अगर रजिस्टर में कन्वर्ट करते हो तो भी चलेगा, नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, लेकिन बेसिकली आप रजिस्टर में कन्वर्ट करोगे तो उतना आपके लिए काम करने के लिए अच्छा रहेगा। देखो यहाँ पे जैसे मैंने इसको रास्टर में कन्वर्ट कर दिया तो यहाँ पे पोजीशन आया, पहले ट्रांसफॉर्म आ रहा था साइज कम ज़्यादा करने के हिसाब से, ठीक है। टैक्स के लेयर पे क्लिक किया, ठीक है, जैसे टैक्स के लेयर पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे भी वही सेम करेंगे हम, पहले पॉइंट पे स्टॉप वॉच लगाएंगे, वापस आगे जाएंगे, ठीक है, वहाँ पे वापस और एक पॉइंट क्रिएट करेंगे, ये दो पॉइंट क्रिएट हो गए, ठीक है। अभी क्या करेंगे, पहले पॉइंट पे जाएंगे, ये पॉइंट पे क्लिक करेंगे और ये जो लेयर पे क्लिक है इसको हम हमारे कीबोर्ड के एरो की से इस तरह से यहाँ से बाहर लेके जाएंगे, ठीक है। पूरी तरह से लेयर से यहाँ बाहर लेके जाएंगे, जहाँ पे हमारा पूरा बैनर के बाहर चला गया ये चीज़ टेक्स्ट, ठीक है। दो पॉइंट क्रिएट करने के बाद हमने क्या किया, पहले पॉइंट का जो टेक्स्ट था हमने पहले पॉइंट पे उसको बाहर लेके गए और दूसरे पॉइंट पे वो ऑटोमेटिकली अंदर आ रहा है, क्योंकि उसका हमने खाली पहले पॉइंट का ही पोजीशन चेंज किया, दूसरे पॉइंट का सेम रखा, क्योंकि पहले जैसे पहले हमने क्रिएट किया था उस टाइम दोनों पॉइंट का पोजीशन सेम ही था, एक ही जगह पे था। हमने अभी दूसरे जो फर्स्ट पॉइंट था उसका पोजीशन चेंज करके उसको बाहर लेके गए। ये देखोगे नॉर्मली यहाँ पे एनिमेशन क्रिएट हो गया, यहाँ पे प्ले करके देखेंगे किस तरह से, ठीक है। अभी इसके भी हम ऑपेसिटी को एनिमेट करेंगे, वही सेम तरीका है। हमारे ये जो एनेबल की फ्रेम का ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद पहला पॉइंट क्रिएट होगा, उसके बाद दूसरा पॉइंट पे जाना है, यहाँ पे ये पॉइंट पे जाना है और आगे उसके पॉइंट है इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। दो पॉइंट क्रिएट हो गए, पहले पॉइंट पे वही सेम सेम पोजीशन है, पोजीशन के ऊपर हंड्रेड, यहाँ पे देखो हंड्रेड है ऑपेसिटी, और आगे जाएंगे तो यहाँ पे भी हंड्रेड है, इसकी भी ऑपेसिटी हम यहाँ पे जाके कर देंगे जीरो, जिससे क्या होगा वो स्पीड में आ रहा है, ऐसा लगेगा कि एकदम ब्लर होके एकदम स्पीड में आ रहा है, तो ऐसा फील आना चाहिए उसके अंदर, ठीक है। ये हो गया दो तरह से दो चीजें हमारी क्रिएट, ठीक है। ये दो चीजें हमारे क्रिएट हो गए। अभी आगे चलते हैं, इनके ये जब भी इतना इस तरह से बढ़ता है तो आप यहाँ ये नॉर्मली प्ले के ऊपर क्लिक करके इनको हाइड कर सकते हैं, ठीक है। ऊपर वाला हाइड किया क्योंकि हमारे बेसिक के लिए एक ही लेयर ओपन रखेंगे, जिससे कि हम नीचे के लेयर का पॉइंट डिफाइन कर सके, ठीक है। अभी ये डिस्काउंट टैग है, डिस्काउंट टैग को भी हम एनिमेट करेंगे। यहाँ पे देखोगे हमारा डिस्काउंट टैग है, टैग है, इसको क्या करेंगे बेसिकली यहाँ पे रखेंगे इसको, इसकी पोजीशन जो हमने यहाँ पे देखोगे तो पोजीशन हमने एनिमेट की थी, इसमें हम पोजीशन एनिमेट नहीं करेंगे, इसमें खाली हम ऑपेसिटी को ही एनिमेट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखोगे तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ ऑपेसिटी के ऊपर टैग, ठीक है, हमारा पॉइंट लगा देता हूँ। उसके बाद आगे जाके वापस ये सामने वाले पॉइंट पे क्लिक करके यहाँ पे लगा देते। इसको हमने एनिमेट नहीं किया, इसको हमने वही जगह पे रखा है, लेकिन इसका क्या करेंगे, जगह पे ही ऑपेसिटी कर देंगे जीरो और यहाँ पे रहेगा उसका ऑपेसिटी हंड्रेड। जिससे क्या हुआ, ये दो चीजें जैसे आ रहे ऑटोमेटिकली, ये पहले पॉइंट पे देखोगे जीरो, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ठीक है, ये आ गई यहाँ पे, ठीक है।
ठीक है, यहाँ पे इसके पोजीशन को हमने एनिमेट नहीं किया, इसके इसको नॉर्मल रखा। ठीक है, अभी आगे जाएँगे, आगे वाले लेयर पे बटन, बटन कौन सा है, ये वाला ऑर्डर नाउ का जो है, इसको एनिमेट करेंगे थोड़ा सा। ये क्या करेंगे, ये सब हमने इसको यहाँ से आया, ये ब्लैक फ्राइडे का ये हमारे लेफ्ट साइड से आया अंदर, वॉच हमारा ऊपर से आया। अभी ये ऑर्डर नाउ का नीचे से ऊपर आया, आना चाहिए, उस हिसाब से करेंगे। वही सेम चीज़ हम इसको पहले लेके जाएँगे, यहाँ पे पोजीशन के ऊपर क्लिक करेंगे, पॉइंट क्रिएट करेंगे, उसके बाद आगे जाएँगे, ठीक है, वापस पॉइंट क्रिएट करेंगे, दो पॉइंट क्रिएट हो गए। पहले पॉइंट पे जाएँगे हम, अभी हर बार राइट लेफ्ट एरो से लेफ्ट का, लेफ्ट के एरो से लेफ्ट साइड का किया, टॉप के एरो से टॉप का किया। अभी जो हमारे कीबोर्ड का एरो कीज है उससे ये हम ले लेंगे ऑर्डर नाउ के ऑप्शन को इस तरह से नीचे। ये कभी भी याद रखो, कंट्रोल टी प्रेस करके ये चीज़ होगा नहीं, उससे क्या होगा, एनिमेशन नहीं बन पाएगा आपका। तो कंट्रोल टी प्रेस करके इसका पोजीशन कोई चेंज करने की कोशिश नहीं करना है, उससे कुछ भी एनिमेट नहीं होगा आपका। ठीक है, जैसे ही किया तो ये देखो, ये ऑर्डर नाउ का जो बटन है वो ऑटोमेटिकली नीचे से ऊपर आना चालू हो जाता है। ठीक है, ये हो गया हमारा ये। इसको भी, इसकी भी ऑपेसिटी हम नहीं चेंज करेंगे, इसको ऑपेसिटी वैसे ही रहने देंगे। अभी आगे चलते यहाँ पे देखो फ़ोन नंबर और फ़ोन नंबर है, इसको भी हम थोड़ा सा एनिमेट करेंगे। ये, ये क्या करेंगे, इसको ये कॉर्नर से इस तरह से ऊपर आएगा, ये कॉर्नर से इधर आएगा। तो उसको क्या करेंगे, इसको भी वही सेम चीज़, पहले इसको लेके जाएँगे यहाँ पे। ये देखोगे ऊपर का चीज़ जो भी है हम पीछे लेके जाते हैं जब भी हमारा कर्सर सेट करना होता है, क्योंकि यहाँ पे देखोगे तो हमारा जो ये टाइमलाइन का जो कर्सर से मैं लाइन लाइन इसको जैसे जहाँ पे लेके जा रहा हूँ और क्लिक करता हूँ वहाँ पे हमारा पॉइंट क्रिएट हो जाता है। तो कभी भी याद रखो ये पॉइंट कभी भी जहाँ पे पॉइंट बनाना है हमको वहाँ पे ये चीज़ को, ये पॉइंट को सेट करना पड़ता है जो प्ले पॉइंट का है वो। तो मैं इसको पीछे ले जाता हूँ यहाँ पे, ठीक है, फिर यहाँ पे कर देता हूँ वापस पोजीशन पे क्लिक, ठीक है, जैसे पोजीशन पे क्लिक किया वापस आगे जाता हूँ, ठीक है, वापस एक बार और एक पॉइंट, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्या करता हूँ मैं, यहाँ पे इसको लेके जाता हूँ कॉर्नर में इधर तक, ठीक है, यहाँ तक लेके गया, उसके बाद नीचे ले जाता हूँ यहाँ से, ठीक है, जिससे क्या होगा ये क्रॉस में ऊपर आएगा, ठीक है। ये देखोगे ये हो गया, पहले पॉइंट पे ये चला गया नीचे, उसके बाद दूसरे पॉइंट पे ये देखो क्रॉस में, ये किस तरह से क्रॉस में आ रहा है ये देखोगे। तो वही सेम एरो की मैंने पहले क्या किया, लेफ्ट वाला एरो के प्रेस करके उसको लेफ्ट में लेके गया, उसके बाद उसको आ, नीचे वाला एरो की जो है फोर फोर साइड के फोर एंगल का एरो की, उसमें नीचे वाला एरो की है उसको नीचे वाले साइड लेके गया, जिससे क्या हुआ कि वो नीचे चला गया और ऑटोमेटिकली वो आते टाइम क्रॉस में आ रहा है, जैसे प्ले हो रहा है एनिमेशन क्रॉस में आ रहा है, ठीक है। अभी क्या करेंगे, जैसे हम प्ले करते हैं तो इसको भी हम ऑपेसिटी को नहीं एनिमेट करेंगे, अभी जैसे ये डिज़ाइन है, डिज़ाइन कौन सा, ये जो देखोगे ऊपर नीचे डिज़ाइन है, इनको थोड़ा थोड़ा एनिमेट करेंगे। इस, इसको क्या करेंगे, ये ऊपर वाला डिज़ाइन ऊपर वाले साइड जाएगा, नीचे वाला डिज़ाइन नीचे वाले साइड आएगा। इसको भी क्या करेंगे, पहला वाला डिज़ाइन है, जैसे हम एलिमेंट वाला डिज़ाइन है, एलिमेंट पहले वाला जैसे थ्री ऊपर वाला, इसको एनिमेट करते पहले, पहले रखते एरो की को यहाँ पे, इसकी पोजीशन कर देते यहाँ पे, यहाँ पे एक पॉइंट बनाते, उसके बाद यहाँ पे आके यहाँ पे एक पॉइंट क्रिएट करते, ठीक है। पहला पॉइंट हमारा ये स्टॉप वॉच से क्रिएट होगा, दूसरा पॉइंट हर एक उसके आगे जितने भी पॉइंट बनेंगे इससे बनेंगे, ठीक है, ठीक है। अभी ये पॉइंट, पहला पॉइंट पे क्लिक करेंगे और हमारे एलिमेंट को लेके जाएंगे यहाँ पे ऊपर, जो भी डिजाइनिंग है उसको लेके जाएंगे यहाँ पे ऊपर, ठीक है। इसको लेके ये ऊपर अभी देखोगे नॉर्मली ये आ रहा है ऊपर से नीचे। उसी तरह से सेम करेंगे अभी हमारे डिज़ाइन थ्री को भी वही से, उसी तरह से पहले हम कर देंगे वॉश, हमारा पॉइंट पहले लगा देंगे यहाँ पे एक, और दूसरा पॉइंट लगाएंगे वही सेम इसके एंगल में, ठीक है। और वापस इसको पीछे ले जाएंगे पहले पॉइंट को, और पहला पॉइंट हमारा आएगा नीचे, ठीक है। यहाँ पे आ गया हमारा पहला पॉइंट नीचे और थोड़ा सा राइट में, ठीक है। अभी यहाँ पे देखोगे तो पहला पूरा हमारा बैनर जितना भी है वो एनिमेट हो गया है नॉर्मल सा। अभी इसको कर देते हैं हमारे ये एरो पे क्लिक करके सब लेयर को, इसके एनिमेशन को, सब एनिमेशन को हाइड कर देंगे इसको, ठीक है। जितनी लेयर है उतने लेयर को हमने कर दिया इसको हाइड, तो उतना लेयर वही लेयर इनके अंदर बना दिया हमने एनिमेशन, ठीक है। इतना एनिमेशन यहाँ तक चलेगा, उसके बाद यहाँ से ब्लैंक हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि ये ब्लैंक नहीं रहना चाहिए आगे का, तो आप हर एक लेयर को इस तरह से सिलेक्ट करके, ठीक है, यहाँ से इस तरह से जितना चलाना है उतने पे ले जाके सेट कर सकते हो, उतना ही आपका, उतना ही आपका वीडियो रेंडर होगा। अगर न, आपको पूरा एनिमेशन नहीं चलाना है तो इस तरह से आप पीछे ले जाके इसको पूरी लेयर को सेट कर सकते हो। यहाँ पे हमारा जो भी फाइव सेकंड का एनिमेशन क्रिएट हो रहा है, ठीक है, हम उसको दो सेकंड में भी क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे देखोगे अभी यहाँ पे इतना एनिमेशन जैसे एनिमेट होता है उसके बाद इतना रुकता है, ठीक है, हो जाता है। अभी इसके अंदर आप म्यूजिक ऐड करना है तो वो भी कर सकते हो। अभी मैं नॉर्मली यहाँ पे कोई म्यूजिक, हमारा एक एनिमेशन रेडी हो गया है, इसको हम करेंगे अभी वीडियो में कन्वर्ट। पहले तो नॉर्मल फाइल जब भी photoshop में बनाते तो यहाँ से सेव करते, लेकिन अभी जब भी आपको वीडियो में कन्वर्ट करना है, वीडियो में सेव करना है, हमने लास्ट टाइम देखा कि जी I F B banner जब भी बनाया था हमने फ्रेम एनिमेशन, वो भी यहाँ से हमने सेव किया था, एक्सपोर्ट किया था।
तो वो, वो भी यहाँ से ही किया था। लेकिन ये जब वीडियो में आप कोई भी चीज़ बनाते हो, यहाँ पे वीडियो एनिमेशन बना सकते हो, आधा घंटा पंद्रह मिनट से लेके बहुत जितने टाइम का बना सकते हो उतने टाइम का बना सकते हो इसके अंदर। तो इसके अंदर अगर वीडियो में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे जो ऑप्शन बताया था मैंने सबसे स्टार्ट में वीडियो के, ये है रेंडर। जैसे क्लिक करते हो रेंडर के ऊपर, रेंडर के ऊपर क्लिक करना है आपको, और यहाँ पे देखोगे तो मैंने नॉर्मल हमारा बैनर का नाम यहाँ पे जी आई बैनर रखा था, इसलिए तो आगे देखोगे नॉर्मल यहाँ पे देखो ऑटोमेटिकली एम पी फोर लग के आ गया। अभी इसका यहाँ पे अगर देखोगे यहाँ पे सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैंने जो फोल्डर बनाया था मेरा, ठीक है, मैं ओके कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखो बैनर ट्रेंडिंग न्यू करके मैं इसको यहाँ पे देखोगे यहाँ पे फॉर्मेट भी है, हाई क्वालिटी है, जितना जो भी क्वालिटी आप आईपैड के लिए जो भी जिस चीज़ के लिए सेव करना चाहते हो वो चीज़, डॉक्यूमेंट साइज आप हाई करना चाहते हो, नॉर्मल रखना चाहते हो वो भी है। यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं कर रहा। और डॉक्यूमेंट फ्रेम, फ्रेम पर सेकेंड हम तीस ही रखते हैं, तीस ही रेट रखेंगे, यहाँ पे थर्टी रखेंगे, थर्टी, थर्टी नॉर्मली अच्छा रहता रेट रहता है। यहाँ पे ऑल फ्रेम जो भी है, कितना फ्रेम है यहाँ पे फोर्टी थ्री फ्रेम बना हुआ है वो भी है। टोटल वर्क एरिया भी है, वर्क एरिया हम देखा था किस तरह से कम ज़्यादा कर सकते, तो चलिए रेंडर कर देते, ठीक है। इसको डाल दिया रेंडर में। ये नॉर्मली अभी देखोगे तो ये यहाँ पे देखोगे रेंडर हो गया है, देखोगे बैनर ट्रेंडिंग न्यू, और इसको करेंगे हम हमारे नॉर्मल इसमें ओपन। देखोगे ये बैनर पूरी तरह से हमारा रेडी हो गया है और किस तरह से बना है, ठीक है, ये आ जाता है उस तरह से, ठीक है। तो बहुत इजीली मैंने आपको बताया है कि नॉर्मल एक एनिमेटेड बैनर आप किस तरह से इसके अंदर बना सकते हो। इसके अंदर इसी तरह से आप बहुत सारी चीज़ें एनिमेट कर सकते हो। अगर प्लीज़ ट्यूटोरियल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में जिसके अंदर और एडवांस कुछ चीज़ें यही एनिमेशन के अंदर हम करके देखेंगे।